UP academy for civil services में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। अगर आप तैयारी करने जा रहे हैं यूपी पीसीएस 2023 की और आज की डेट में आप ज़ीरो लेवल पे हैं, तो बस मेरे साथ पाँच महीने खुद को दे दीजिए। मैं आपका प्रीलिम्स पास नहीं, एक अच्छे नंबर से क्लियर करा दूंगा ताकि आपके मन में कोई शंका नहीं रहेगी। और याद रखिएगा, जिस दिन प्रीलिम्स का डेट को आपको शाम को पता होगी मेरा प्रीलिम्स निकल जाएगा, उस दिन ये बात की क्लियरिटी है कि आप मेंस की पूरी तैयारी तीन महीने में आराम से हो जाएगी, आपको कोई टेंशन लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं, ये मेरी जिम्मेदारी है। तो आइए आज से मैं शुरुआत करने जा रहा हूँ यूपी पीसीएस प्रीलिम्स 2023 की। तो हवा में कुछ भी नहीं करते हैं, मैं एक सेट सीक्वेंस में स्टार्ट करने जा रहा हूँ, वैसे ही मैं अपनी पूरी की पूरी कोर्सेज को चलाऊंगा। अगले पाँच महीने में बस यही शुरू कर रहा हूँ और यही पूरा कंप्लीट करूँगा। और विश्वास मानिए, अगर आप इस चीज़ की तैयारी कर रहे हैं ना यूपी पीसीएस 2023 की, तो यूपी ट्रिपल एस सी आपके लिए हवा हो जाएगा। जैसा कि मैं आपको बता दूं, यूपी ट्रिपल एस सी में पेट होता है, अगर आपने अच्छे से इसको पढ़ लिया तो आपके नब्बे नंबर आ जाते हैं। मेरे आने वाले हैं, हो सकता है आ ही जाएँ नाइन्टी टू नाइन्टी वन, आपके भी आ जाएंगे। तो वो तो कहीं लाई ही नहीं करता। मेन चीज़ है यूपी पीसीएस आपका प्रीलिम्स निकल जाएगा। जिस दिन प्रीलिम्स निकला आपके अंदर अपने आप कॉन्फिडेंस होगा। देखिए, पाँच लाख बच्चों से पाँच हज़ार आने में बहुत टाइम लगता है, इस बात को याद रखिएगा। पाँच लाख से पाँच हज़ार आना बहुत मुश्किल है। पाँच हज़ार में निपटना है, निपट लेंगे, लेकिन पाँच लाख से पहले उस पाँच हज़ार में तो आए। तो चलिए शुरू करते हैं। आज से ऑफिशियली मैं ये पढ़ा रहा हूँ और मेरी स्ट्रैटेजी ही फॉलो करिए। ये मैं जिद नहीं कह रहा हूँ, लेकिन बता रहा हूँ कि इससे आप गारंटीड निकल जाएगा। बाकी दुनिया टहलाती रही है, टहलाती रही है, मेरा खुद का निकल रहा है इसलिए आपका भी निकल जाएगा अगर आप ऐसा करेंगे तो। चलिए शुरू करते हैं यूपी पीसीएस 2023 के लिए। सबसे पहले हिस्ट्री में पढ़ाने जाऊंगा और हिस्ट्री में याद रखिए, सबसे पहले मैं एक आपको पैटर्न बता दे रहा हूँ कैसे मैं शुरुआत करूंगा। हिस्ट्री से 25 क्वेश्चन आता है, याद रखिएगा, हिस्ट्री से 25 क्वेश्चन, पॉलिटी से 20 से 25 क्वेश्चन, जियोग्राफी से 25, ये लिखा है लेकिन याद रखिए जियोग्राफी से लगभग आराम से 25 से 30 क्वेश्चन आता है, खूब बिना किसी राउंड के, बिना किसी दिक्कत के। तो हिस्ट्री में 25, पॉलिटी में 20 से 25, जियोग्राफी में 25 से 30 क्वेश्चन, इन्वायरमेंट में 10 से 15 क्वेश्चन आता है, साइंस के 20 से 25 क्वेश्चन फिक्स हैं, इकोनॉमिक्स के 15 से 20 क्वेश्चन आते हैं। बहुत ज़्यादा इकोनॉमिक्स में यूपी में ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन अब धीरे धीरे बढ़ रहा है। उसके बाद सबसे ज़रूरी करंट अफेयर्स। तो मैं आपको एक लाइन से बताता हूँ कि कैसे आप मेरे साथ चलेंगे। सबसे पहले बात, यहाँ पे हिस्ट्री से मैं शुरुआत कर रहा हूँ। हिस्ट्री में भी मैं सबसे पहले शुरुआत करूँगा मध्यकालीन भारत से, याद रखिए। तो मेरी अगली वीडियो आपको मिलेगी मध्यकालीन भारत का इंट्रोडक्शन वाली वीडियो, आप देखिएगा। और देखिए पंद्रह से बीस मिनट के लिए मैं रेगुलर क्लास लिया करूँगा पूरा, जब तक अब एग्ज़ाम नहीं हो जाएगा यूपी पीसीएस का। तो शाम को सात बजे आप मेरे चैनल पे कभी भी आप रोज़ देखेंगे, डेली एक वीडियो ज़रूर मिलेगी शाम को सात बजे। यही मेरे वीडियो को अपलोड करने का टाइम है। इसके अलावा जो भी वीडियो है वो एक्स्ट्रा हैं, रैंडमली आएंगे, लेकिन शाम को सात बजे एक वीडियो ज़रूर आएगी अगले प्रीलिम्स तक के, जिनमें मैं सबसे पहले आपको कंप्लीट कराऊंगा मेडिवल हिस्ट्री, मध्यकालीन भारत। और इसको कराने का तैयारी का मतलब तरीका जो आप समझ लीजिए, सबसे पहले मैं आपको शॉर्ट ट्रिक बताऊंगा उस टॉपिक का, उसके बाद उस टॉपिक की डिटेल अगले वीडियो में बताऊंगा, और तीसरी वीडियो में बताऊंगा इस टॉपिक से पिछले बीस सालों में कौन-कौन से क्वेश्चन आएंगे।
इसके अलावा आपको कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं, बस जो कह रहा हूँ बस उतना करिए। दूसरा, उसको जैसे ही ख़त्म करेंगे तो हम लोग मॉडर्न पढ़ेंगे। मॉडर्न जैसे ही ख़त्म हो गए तो एंशिएंट को बहुत कम समय में, सिर्फ 10 दिन में लूँगा एंशिएंट को ख़त्म करने में, 15 दिन लगभग इसमें और 20 दिन लगभग इसमें। क्यों? क्योंकि ये 25 नंबर ना, देखिए इतिहास एक लौती ऐसी चीज़ है जो कभी नहीं बदलेगा। और इतिहास में 2 क्वेश्चन से 3 क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिनका जवाब कोई नहीं दे सकता। मैं भी कोई बहुत ज्ञानी नहीं हूँ, कोई नहीं है, लेकिन इतिहास में 20 क्वेश्चन की गारंटी मैं आपको जरूर दे सकता हूँ कि अगर आप सही तरीके से मेरे हिसाब से पढ़ेंगे तो 20 नंबर आपको मिल जाएगा। पहले आप स्ट्रैटेजी समझिए, आपको पास होने के लिए सिर्फ कितना क्वेश्चन चाहिए? 150 क्वेश्चन टोटल रहेगा यूपीपीसीएस के प्रीलिम्स के फर्स्ट पेपर में, जिसमें से आपको सिर्फ और सिर्फ 95 प्लस क्वेश्चन, सिर्फ 95 क्वेश्चन सही करना है। किसमें? यूपीपीसीएस के प्रीलिम्स के फर्स्ट पेपर में सिर्फ 95 क्वेश्चन। कैसे करेंगे पहले मैं बता दूं। हिस्ट्री में 25 में से 20 सही करना है, मैं बताऊंगा कैसे। पॉलिटी का एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए, इसका तरीका है, जैसे मैं पढ़ाऊंगा वैसे आप पढ़िएगा। पॉलिटी का ऑलरेडी 15-20 वीडियो मेरे हैं, आप देखिए, उन्हीं को मैं आगे कंटिन्यू करूंगा, तो उसी प्लेलिस्ट में पॉलिटी ऐड होगी, ठीक है, याद रखिएगा। तो पहले मैं हिस्ट्री पढ़ा रहा हूँ, उसके जस्ट बाद मैं पॉलिटी पढ़ाऊंगा। पॉलिटी के बाद मैं पढ़ाऊंगा आपको जियोग्राफी, प्योरली प्रीलिम्स के लिए, यूपीपीसीएस प्रीलिम्स के लिए। तो 20 क्वेश्चन आपको इतिहास से लेना है, 20 क्वेश्चन आपको पॉलिटी से लेना है। इसमें कोई भी गलती की गुंजाइश नहीं, क्योंकि ये फिक्स है, ये कभी नहीं बदलता। सेम चीज़ को दो दो बार पढ़ेंगे आपका ये सही ही होगा, भगवान भी इसको नहीं बदल पाएंगे। तो 40 नंबर यहाँ से आपको मिलेंगे सीधे। और जियोग्राफी में फिजिकल जियोग्राफी कभी नहीं है, फिक्स है, कभी बदलेगी नहीं। तो 5 से 7 क्वेश्चन। और इंडियन जियोग्राफी बहुत आसान है, इसका मतलब यहाँ से आप 15 से 20 क्वेश्चन आप सही करेंगे। मैं 15 ही मान ले रहा हूँ, तो भी याद रखिए 20 20 40 10 50 5 55 क्वेश्चन सिर्फ 3 सब्जेक्ट पढ़ के आपके सही होंगे। जैसे मैं कह रहा हूँ वैसे करिएगा, 3 सब्जेक्ट पढ़िए 55। अब ये बताइए, जो फर्जी दुनिया भर की किताबें पढ़ते हैं ना, उनसे कुछ नहीं उखड़ता। 3 किताब इतिहास की, एक पॉलिटी की, 2 ठो जियोग्राफी की, 3 1 4 2 6 1 7 1 8, मतलब, अ, 7 3 10 और एक 11 और एक 12, 12 किताबें पढ़नी है, पीसीएस हवा नहीं हो जाएगा, मतलब बहुत आसानी से निकलेगा। देखिए 20 दूनी 40 10 50 5 55, 55 क्वेश्चन एनवायरनमेंट के एक भी क्वेश्चन नहीं गलत होंगे, बस जितना कहूँगा उतना करिएगा। 65। उसके बाद साइंस के 20 क्वेश्चन हैं, याद रखिए मैं एक साइंस का स्टूडेंट हूँ, मेरे कभी एक क्वेश्चन भी नहीं गलत होते, साइंस में कभी नहीं हुए ना होंगे। तो ये आप चाहे कोई भी हो, 15 क्वेश्चन आपको सही ही करना पड़ेगा, वरना भूल जाइएगा पीसीएस। तो 55 10 65 10 75 5 80, 80 क्वेश्चन यहाँ तक आपको हर हाल में पहुँचाने हैं। उसके बाद देखिए जब 80 में ये हो जाए तो आप सिर्फ 10 क्वेश्चन इकोनॉमी के सही करिए, 90, और 30 क्वेश्चन करंट का है, उसमें से कोई भी आप 15 से 20 क्वेश्चन सही कर लीजिए, टोटल हो गया 90 10 100 105। मतलब आपको टोटल 150 में से अटेम्प्ट करना है दोस्तों 110 का।
दस क्वेश्चन गलत हो जाए, कोई बात नहीं, दस क्वेश्चन गलत हो जाए, एक सौ दस किया दसों गलत हो गए, कोई बात नहीं, लेकिन नंबर कट के आ जाएगा कितना, सत्तानवे अट्ठानवे क्वेश्चन आ जाएगा। क्वेश्चन जो होंगे सत्तानवे अट्ठानवे आ जाएंगे, सत्तानवे क्वेश्चन हो गया, आपका सिलेक्शन हो जाएगा। 95 क्वेश्चन के आसपास अगर आप सही कर रहे हैं तो कंफर्म है यूपी पीसीएस प्रीलिम्स निकल गया। अब आगे की स्ट्रेटेजी बाद में, लेकिन इतना आप अपने दिमाग में क्लियर कर लीजिए। तो पहला सब्जेक्ट मैं पढ़ाने जा रहा हूँ मेडुअल। याद रखिएगा, इतिहास में गलती नहीं होनी चाहिए, पॉलिटी में गलती नहीं होनी चाहिए, साइंस में गलती नहीं होनी चाहिए, और इन्वायरमेंट में गलती नहीं होनी चाहिए, और फिजिकल जियोग्राफी में गलती नहीं होनी चाहिए। करंट के लिए बिल्कुल टेंशन मत लीजिएगा, आपको जनवरी से लेके अप्रैल तक की, और ये दिसंबर की भी पूरी करंट अफेयर्स में यूपी पीसीएस लेवल की दूंगा, आप उतना ही पढ़िएगा। अब आप में से कुछ लोग कहेंगे सर वन लाइनर क्यों देना, आप विश्वास करिए ये वन लाइनर क्वेश्चन जिन लोगों ने पढ़ा होगा ना मेरा, उन लोगों को पता होगा कि सारे क्वेश्चन वहीं से आते हैं। तीस में से बीस क्वेश्चन वन लाइनर ही आते हैं, दस क्वेश्चन बस टेढ़े आड़े आते हैं। भाई वो दस क्वेश्चन कोई भी नहीं सही करेगा, कोई बात नहीं, ठीक है। आपको सिलेक्शन चाहिए कि एक एक क्वेश्चन सॉल्व करना है, कुछ नहीं ना, तो सिलेक्शन जिनसे होगा उस पर ध्यान दीजिए। तीस क्वेश्चन में से बीस क्वेश्चन आपके सही होंगे, वो सारे मेरे ही पीडीएफ से आएंगे जो मैं आपको दूंगा दिसंबर से लेके अप्रैल तक में, पाँच महीने का, बस छठे महीने का मत पढ़िएगा, हो सकता है छठे महीने का पिछले भाई हो सकता है जुलाई का आ जाए, लेकिन हर क्वेश्चन आपके लिए थोड़े ना बना है, आपको तो पास होना है, उसमें कोई चीता थोड़े ना बनना है कि प्रीलिम्स में दो सौ में से दो सौ ले आती है, ऐसे इससे कोई कुछ नहीं उखड़ेगा। प्रीलिम्स में सिर्फ आपको पंचानवे क्वेश्चन सही करना है। वो कब होगा, जब आप एक सौ दस क्वेश्चन अटेम्प्ट करेंगे। दस क्वेश्चन का गलती की मान लीजिए गुंजाइश कम रहनी चाहिए, लेकिन फिर भी अगर दस क्वेश्चन गलत हो जाए तो वो नाइन्टी फाइव के ऊपर ही रहे। और सबसे पहला सब्जेक्ट मैं मेडिवल हिस्ट्री शुरू कर रहा हूँ। हर सब्जेक्ट को मैं ऐसे ही पढ़ाऊंगा। सबसे पहले कोई भी टॉपिक, उसका शॉर्ट ट्रिक। मेडिवल हिस्ट्री के लिए आप सभी लोग तैयार रहिए, अगली वीडियो उसी पे आएगी, पहले उसको कंप्लीट करूंगा, फिर मैं मॉडर्न पढ़ाऊंगा, और उसके बाद मैं एंशिएंट पढ़ाऊंगा, फिर मैं पॉलिटी कंप्लीट कर दूंगा, फिर फिजिकल जियोग्राफी पूरा कंप्लीट करूंगा। ठीक है, तब तक मेरे ख्याल से मैं डिजिटल टीवी भी खरीद लूँगा, तो आपकी सारी टेंशन खत्म। बस अगले पाँच महीने मेरे साथ बने रहिए। Thank you so much.